शपथ ग्रहण से जस्ट पहले हिमाचल के मुख्यमंत्री होने वाले Sukhwinder Singh Sukhu हमारे साथ मौजूद हैं। ठाकुर साहब, सबसे पहले तो बहुत बहुत मुबारकें, बहुत बहुत बधाई। सवाल ये खड़ा होता है कि Congress पार्टी को एक लंबे समय के बाद एक ऑक्सीजन मिलती है, इस चुनावों का असर देश की राजनीति में आप किस तरीके से देखते हैं?
देखिए सतिंदर जी, आप तो हमारे काफी पुराने जानते हैं, Himachal Pradesh एक हिंदू राज्य है जहां नाइन्टी
एक सेकंड, दोबारा शुरू हो रहा है, लाइव है, लाइव लो लो लाइव ही आ गया, चलो करें। हिमाचल में शपथ ग्रहण से पहले हिमाचल के होने वाले मुख्यमंत्री Sukhwinder Singh Sukhu इस समय हमारे साथ मौजूद हैं। सुक्खू जी, सबसे पहले बहुत बहुत मुबारक आपको। सवाल ये खड़ा होता है कि Congress को एक लंबे समय के बाद ऑक्सीजन मिली है, हिमाचल के चुनाव परिणामों की ये हवा देश की राजनीति में कितनी आगे जाएगी, किस तरीके से आप इसे देखते हैं?
देखिए, सबसे पहले तो मैं हिमाचल की जनता का धन्यवाद करना चाहूंगा जिन्होंने Congress पार्टी की विचारधारा को चुना और Congress पार्टी को सत्ता में लाई। और व्यक्तिगत तौर से प्रियंका गांधी जी ने जो दो महीने पहले हिमाचल की राजनीति को बागडोर संभाली और पहली रैली राष्ट्रीय नेता के रूप में उन्होंने जब सोलन में की, उन्होंने भांपा कि हिमाचल में Congress आ सकती है। उन्होंने हिमाचल के कांग्रेसी नेताओं की बैठक बुलाई, राजीव शुक्ला जी को बुलाया और एक सोची समझी रणनीति के तहत पहली बार Himachal Pradesh में सामूहिक नेतृत्व में चुनाव लड़ा गया। भारतीय जनता पार्टी हम पर अटैक करती रही कि इनका मुख्यमंत्री का चेहरा कौन होगा, कौन मुख्यमंत्री होगा। हमने कहा व्यक्ति बड़ा नहीं होता, विचारधारा बड़ा बड़ा बड़ी होती है। तो विचारधारा को अधिमान देने वाले व्यक्ति और प्रियंका गांधी जी का नेतृत्व होगा। और उन्होंने तकरीबन दस रैलियां Himachal Pradesh में की और उन्होंने भांपा, नब्ज को भांपा और किन मुद्दों को भांपा। उन्होंने देखा कि पंचायती राज जो संस्थाएं हैं उसके जो चुनाव हुए उसमें कम से कम उनसठ परसेंट महिलाएं चुनकर आई। उन्होंने महिलाओं की नब्ज को टटोला और एक नीतिगत और सोची समझी रणनीति के तहत हमने महिलाओं के सम्मान की बात की।
सुक्खू जी, सवाल ये खड़ा होता है कि पहाड़ एक बहुत ऊंचाई पर होता है, ऊपर से जब कुछ चीज नीचे फेंकते हैं तो आसानी से जाती है, नीचे से ऊपर जाना मुश्किल होता है। अब क्या Congress पार्टी के लिए ये चुनाव एक कहीं मील का पत्थर साबित होगा?
देखिए, Congress पार्टी के लिए भी रहेगा और Congress की विचारधारा से जुड़े लोगों के लिए भी रहेगा। जो लोग Congress मुक्त भारत की बात करते थे, इस राज्य ने यह साबित कर दिया है कि जिस हिंदुत्व की विचारधारा का वो प्रतिनिधित्व करते हैं उस हिंदुत्व की विचारधारा को Congress की इंसानियत की विचारधारा ने पीछे धकेल दिया है।
इसे एक नए युग की शुरुआत माना जा सकता है, क्योंकि एक साधारण कार्यकर्ता जो क्लास रिप्रेजेंटेटिव रहा, फिर एन एस यू आई में रहा, जिसके पिताजी इसी शहर में रोडवेज के चालक होते थे, तो क्या Congress में भी एक बदलाव आ रहा है, एक नया युग आ रहा है, एक साधारण कार्यकर्ता को इतनी बड़ी कुर्सी मिल रही है?
बिल्कुल, इसमें कोई दो राय नहीं है। मैं अठारह साल की उम्र में शिमला में जब मैं पढ़ता था कॉलेज में और सी आर बनकर मैं गया, फिर कॉलेज का जनरल सेक्रेटरी रहा, प्रेसिडेंट रहा, शिमला म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का दो बार मैं काउंसलर रहा। फिर पार्टी ने मेरे को देखा और मुझे एन एस यू आई का स्टेट प्रेसिडेंट बनाया, लेट श्री राजीव गांधी जी ने बनाया। फिर मुझे युवा Congress का दस साल अध्यक्ष बनाया। और आपको मैं एक और चीज बताना चाहता हूँ, मैं एन एस यू आई का प्रेसिडेंट जब था तो हमें दूध की एजेंसी मिलती थी, तो एक एरिया की दूध की एजेंसी मैंने आ, सरकार से ली और सुबह छह बजे से आठ बजे तक हम उस दूध को एक दुकानदार से किराए पर लेकर सवेरे बेचते थे और उसके बाद हम यूनिवर्सिटी जाते थे। मैं एन एस यू आई का स्टेट प्रेसिडेंट था, युवा Congress का प्रेसिडेंट बना, मैं काउंसलर था, फिर मैं आपके विधायक बना, चौथी बार विधायक हूँ। ये Congress पार्टी की विचारधारा है। इस बार Congress पार्टी में एन एस यू आई की विचारधारा से जो पैंतीस साल से चुनाव लड़ रहे थे, तकरीबन सात आठ लोग चुनकर आए, युवा Congress की विचारधारा से भी कुछ लोग चुनकर आए। तो ये इस दृष्टिकोण से एक साधारण कार्यकर्ता जिसके राजनीतिक जीवन में आ, माताजी बहुत कम पढ़े हैं और उन्होंने अपने बेटे को यहाँ पहुंचाया है, तो मैं ये कह सकता हूँ कि मैं आज ये गौरवान्वित महसूस कर रहा हूँ कि उस Congress की विचारधारा जिसने देश के लिए बलिदान दिया और देश को बनाने में एकजुटता लाई, तो उसके लिए मैं आज इस राज्य का मुख्यमंत्री बन बनने जा रहा हूँ। अभी वो सेरेमनी है और आप मुझे अभी से तो जानते नहीं सतिंदर जी, आप तो
मैं बहुत पुराना जानता हूं, इसलिए मैं आपसे पूछ रहा हूं। आजकल एक ट्रेंड है कि कोई मुख्यमंत्री बनता है तो यह कहा जाता है कि पहली कलम से। आपने दिमाग में क्या ब्लूप्रिंट तैयार किया है कि मुख्यमंत्री बनते ही ये पहला काम मैं शुरू करूंगा?
मैं देखिए, अभी मैं शपथ ग्रहण के बाद तीन चार दिन से दो तीन घंटे ही सो पाया हूँ। जब तक आप ठीक ढंग से नींद ले लेके फिर अगली दृष्टिकोण से हम आगे बढ़ेंगे। और हम सत्ता सत्ता के लिए नहीं ले चाहते, हम सत्ता व्यवस्था परिवर्तन के लिए चाहते हैं। मुझे थोड़ा समय दीजिए, समय के अनुसार आपको हमें हमारी कार्यप्रणाली में भी बदलाव आएगा और हमारी प्रशासनिक जो सोच है उसमें भी बदलाव आएगा। गुड गवर्नमेंट के लिए गुड गवर्नेंस का होना जरूरी है, अच्छे शासन के लिए अच्छे प्रशासन का होना जरूरी है। उस दृष्टिकोण से सभी जो अनुभवी हमारे विधायक लोग हैं उनसे सलाह मशवरा करने के बाद एक ब्लूप्रिंट तैयार किया जाएगा।